हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 24। इसका पहला क्वेश्चन है, if 40% of a number is 20 then twenty twenty five percent of that number will be. तो यहाँ पे आपको दिया है कि 40% उस नंबर का कितना है, 20 है, तो 25% कितना होगा। एग्जाम में आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे पहले हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको गिवन है 40% की वैल्यू कितनी दे रखी है, 40% है 20 के इक्वल टू 1% यहाँ से होगा 20 बाई फोर्टी, बीस से कटेगा एक बार, बीस से कटेगा दो बार, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, एक बटे दो। इसने कितने परसेंट की वैल्यू पूछी है, 25, तो 25% की वैल्यू कितनी होगी, एक बटे दो गुणा ट्वेंटी फाइव, दो से कटेगा ये कितनी बार, दो एकम दो, दो दूना चार, एक, अब यहाँ पे लगेगा पॉइंट और दो पंजे दस, तो बारह दशमलव पाँच होगी, ठीक है। इस नंबर के 25% की वैल्यू कितनी होगी, बारह दशमलव पाँच। बाकी अगर आपने बेसिक से देखना है तो नंबर को मान लीजिए x, let the number be x, x का 40% कितना है 20, तो x का 40% इक्वल टू है 20 के, परसेंट हटाते ही यहाँ पे आएगा अपॉन में 100 इक्वल टू होगा 20 के, इससे ये कट गया 0 एक बार। इसके बाद x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20, गुणा में जाएगा 10 और डिवाइड में जाएगा 4। जैसे ही हम इसको यहाँ से यहाँ लेके जाएंगे ये इन्वर्स हो जाएंगे, ठीक है। 4 से कटेगा ये 5 बार, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच दसन की पचास। अब इसने पूछा है then 25% of that number, उस नंबर का 25% कितना होगा। तो यहाँ पे हम 50 का 25% निकालेंगे, परसेंट का मतलब अपॉन में 100, पच्चीस बटे सौ, पच्चीस, पचास से कटेगा ये दो बार, दो से इसको मैं डिवाइड करता हूँ तो ये आएगा दो एकम दो, ज़ीरो पाँच, दो दूना चार, यहाँ पे एक, फिर यहाँ पे आएगा पॉइंट और यहाँ पे आएगा ज़ीरो, दो पंजे दस, तो ये हो जाएगा बारह दशमलव पाँच, ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर, अगला क्वेश्चन है, इन दोनों का प्रोडक्ट हमें यहाँ पे निकालना है, तो x प्लस थ्री इंटू करना है x प्लस फाइव। ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, पहले इस x का गुणा इसके साथ, इस पूरे पूरे के साथ, ठीक है, पहले इसके साथ फिर इसके साथ, उसके बाद इस तीन का गुणा इस पूरे के साथ, मीन्स पहले इसके साथ और फिर इसके साथ। तो यहाँ पे x गुणा x, x गुणा x, x का गुणा x, x के साथ प्लस x गुणा पाँच यानी प्लस पाँच गुणा एक्स यानी पाँच एक्स प्लस अब तीन का गुणा इसके साथ यानी तीन गुणा एक्स प्लस तीन का गुणा पाँच के साथ यानी तीन गुणा पाँच। तो यहाँ पे होगा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे होगा पाँच गुणा एक्स मीन्स पाँच एक्स प्लस यहाँ पे होगा तीन गुणा एक्स मीन्स तीन एक्स प्लस यहाँ पे होगा पंद्रह। तो यहाँ पे आपके पास आएगा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच और तीन आठ एक्स प्लस पंद्रह। ये इसका क्या हो जाएगा? प्रोडक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है द क्यूब ऑफ़ आठ इज़. तो मैंने आपको बताया था एक से लेके पंद्रह तक कम से कम आपको क्यूब्स याद होने चाहिए, ठीक है। तो आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। आपको अगर याद नहीं है तो याद कर लीजिए, ये रीजनिंग में भी और मैथ में भी आपका काम आएँगे। इसको आपको सॉल्व करना है, वाई स्क्वायर प्लस में है y by two minus three equal to zero. सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से जो ये फ्रैक्शन है इसको हटाने की यहाँ से कोशिश करेंगे। इसके अपॉन में है वन, इसके अपॉन में भी कितना है वन। अब ये हो गई हैं फ्रैक्शंस, इन सब का एलसीएम कितना आएगा टू। एक से अगर टू को डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, फिर टू से हम क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो दो वाई स्क्वायर प्लस दो से अगर इसको डिवाइड करेंगे तो एक आएगा, एक गुणा वाई बराबर कितना होगा वाई, प्लस में आपका आएगा, सॉरी यहाँ पे माइनस है, एक से दो को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आएगा दो, दो तिया छः इक्वल टू ज़ीरो। अब इस टू को ले जाइए यहाँ पे, two y square plus y minus छः equal to two into zero, इसका मतलब क्या होगा ज़ीरो। तो आपके पास जो इक्वेशन बची है वो बची है two y square plus y minus छः इक्वल टू ज़ीरो। इसके आपको क्या निकालने हैं, यहाँ से आपको y का मान निकालना है या इसके रूट आपको निकालने हैं। अब देखिए हम क्या करते हैं, ये इक्वेशन इस फॉर्म में होती है, थोड़ा सा इसका कलर चेंज करते हैं। ये इक्वेशन होती है x x square plus b x plus c equal to zero के फॉर्म में। यहाँ पे ए कितना है टू, सी कितना है सिक्स और बी कितना है एक। तो हम क्या करते हैं, ए और सी का मल्टीप्लाई करते हैं, कितना आएगा छः दुना छः दुना बारह। उसके बाद इसके हम क्या करते हैं फैक्टर दो छक्का बारह, दो तीन छः, फिर तीन एकम तीन। इन फैक्टर को इस तरीके इस ऑर्डर में रखते हैं ताकि इनका मल्टीप्लाई करके कितना है ट्वेल्व और इनको प्लस या प्लस या माइनस करके क्या है वन, जो बीच का नंबर होता है बी होता है जो, ठीक है। तो दो दुना चार, चार गुना तीन तो होगा बारह और चार माइनस तीन कितना होगा एक, तो जो कि क्या है बी है। तो एक की जगह पे हम क्या रखेंगे चार माइनस तीन, तो यहाँ पे लिखेंगे दो वाई स्क्वायर प्लस चार माइनस तीन, एक के स्थान पे ये लिखेंगे वाई माइनस छः, उसके बाद यहाँ पे होगा दो एक्स स्क्वायर प्लस चार से वाई मीन्स चार वाई, यहाँ पे आएगा चार वाई चार से वाई को गुणा करेंगे तो चार वाई माइनस तीन वाई माइनस छः, यहाँ से कॉमन आएगा दो वाई, इसमें भी दो वाई है और इसमें भी दो वाई है, यहाँ पे बचेगा वाई प्लस यहाँ से दो वाई में कॉमन ले गया तो यहाँ पे बचेगा दो, दो दूना चार वाई। इसके बाद यहाँ से मैं कॉमन लूँगा माइनस तीन, यहाँ बचेगा वाई और यहाँ बचेगा प्लस का दो। अब इन दोनों टर्म्स में से मैं कॉमन लूँगा y plus two, y plus two और यहाँ से मैं, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा टू वाई, यहाँ क्या बचेगा माइनस तीन, इक्वल टू है ज़ीरो के, यहाँ पे इक्वल में ज़ीरो है इसके। पहले इस वाले टर्म को मैं ज़ीरो के बराबर रखूँगा तो y plus दो बराबर है ज़ीरो के, तो y बराबर कितना होगा माइनस दो, ये दो जाएगा वहाँ पे और वहाँ जाते ही माइनस का। दूसरा टू वाई माइनस तीन बराबर में अगर ज़ीरो के रखता हूँ तो यहाँ पे होगा टू वाई बराबर, यहाँ पे माइनस का था वहाँ जाएगा प्लस का तीन और y बराबर तीन बटे दो। तो इसका जो आंसर आ गया है वो क्या आया है, y माइनस वाई बराबर माइनस दो और y बराबर तीन बटे दो। तो माइनस दो और तीन बटे दो इस ऑप्शन में होगा, वही आपका क्या होगा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, इसकी आपको वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो सौ छप्पन के फैक्टर यहाँ पे निकाल लेंगे। दो से दो एकम दो, दो दूना चार, यहाँ पे एक और छः मीन्स दो अट्ठा सोलह, दो छक्का बारह, दो चौको आठ, फिर दो से कटेगा तीन बार, दो दूनी चार, फिर दो से सोलह बार, फिर दो से आठ बार, फिर दो से चार बार, फिर दो से दो बार, फिर दो से एक बार। तो कितने दो हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। इसका मतलब हम दो सौ छप्पन को लिख सकते हैं, दो सौ छप्पन को लिखेंगे दो की पावर आठ, ठीक है। दो सौ छप्पन को हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर आठ। एक चीज़ आपको और याद रखनी है, पहले भी मैंने आपको कई बार बताई है, अगर ए की पावर एम की होल पावर एन दिया हो तो इसको हम लिखते हैं ए की पावर एम इंटू एन। तो दो सौ छप्पन की जगह पे हम क्या लिखेंगे, टू की पावर एट, टू की पावर एट की होल पावर ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन इंटू इसको हम लिखेंगे टू की पावर एट की होल पावर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। अब ये वाला हो गया एम, ये वाला हो गया एन, ये वाला एम और ये वाला एन। तो यहाँ पे तो क्या आ जाएगा, दो की पावर आठ गुणा ज़ीरो दशमलव एक छः गुणा दो की पावर आठ गुणा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ। अब इनको अगर गुणा करेंगे तो ये आएगा सोलह एक सौ अट्ठाईस, दो की पावर एक सौ अट्ठाईस, सोलह अट्ठाईस एक सौ अट्ठाईस, पॉइंट के कितने डिजिट हैं, दो, तो यहाँ पे भी दो, तो एक दशमलव दो आठ गुणा यहाँ पे क्या आएगा नौ अट्ठा बहत्तर, पॉइंट के बाद कित, कितने डिजिट हैं टू, यहाँ पे भी टू। अब अब एक चीज़ और आपको याद रखनी है, अगर ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन हो तो इसको हम लिखते हैं ए की पावर एम प्लस एन। तो यहाँ पे ए ए बेस समान है, यानी ये क्या है ए और ये क्या है एम और ये क्या है एन। तो यहाँ पे लिखेंगे दो की पावर एक दशमलव दो आठ धन दशमलव सात आठ। और पॉइंट वाले नंबर को जब हम ऐड करते हैं तो इनको ऐड करने का जो तरीका होता है ये होता है एक दशमलव दो आठ, पॉइंट के ठीक नीचे पॉइंट, यहाँ पे आएगा सेवन, सॉरी ये टू है, यहाँ पे कितना है टू है, ठीक है, सेवन टू, आठ और दो दस, सात और दो नौ और एक दस, यहाँ पे आएगा एक एक दो और पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और पॉइंट के बाद दस, पॉइंट के बाद अगर हम जीरो लगाते हैं तो उनका कोई मतलब नहीं होता। तो इसका आंसर क्या आएगा टू, इसका मतलब यहाँ पे आएगा टू पावर टू, यानी दो की घात दो मतलब चार, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है a is equal to five, b is equal to six, then a plus B का whole square minus a minus B का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा। इससे पहले भी ऐसा क्वेश्चन आया है, लेकिन वहाँ पे माइनस के, माइनस की जगह में क्या था, मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं अगर वैल्यू रखता हूँ ए इक्वल टू कितना है फाइव, तो यहाँ पे मैं रखता हूँ फाइव ए प्लस बी का whole square minus a minus B का होल स्क्वायर। ए की जगह पे रखूँगा फाइव प्लस बी की जगह पे मैं रखूँगा सिक्स, इनका square minus five minus six का स्क्वायर। मैंने आपको बताया था अगर माइनस वाले टर्म को हम स्क्वायर करते हैं, जैसे ये माइनस वाला नंबर है, इसका अगर हम स्क्वायर करते हैं minus one into minus one, तो इसका आंसर क्या आता है minus into minus plus one. जैसे माइनस टू है, इसका स्क्वायर करते हैं तो इसका आंसर क्या आएगा minus two into minus two, तो दो दूना चार, माइनस माइनस प्लस, तो छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर माइनस, यहाँ पे देखिए पाँच छोटा है और छः बड़ा है, पाँच में से छः माइनस नहीं होगा, इसलिए हम छः में से पाँच को माइनस करेंगे, यहाँ पे आएगा एक, लेकिन छः किसका है माइनस का, तो इसके आगे आएगा माइनस का साइन, इसका स्क्वायर ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस। अभी अभी मैंने आपको बताया था अगर माइनस एक का स्क्वायर करते हैं तो किस में आता है प्लस में, तो यहाँ पे आएगा प्लस का एक, तो 121 में से एक गया कितना बचा 120, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर है इसका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, इनका आपको एचसीएफ निकालना है। एचसीएफ क्या होता है, या तो सबसे छोटा वाला नंबर होता है या फिर उससे छोटा कोई नंबर होता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी तो यहाँ से पहले ही एलिमिनेट हो गया।
तो मैं इनके फैक्टर निकालता हूँ, आप निकाल लेना, ठीक है। दो तिया छः तिया अठारह, फिर सत्ताईस के फैक्टर होते हैं दो, सॉरी सत्ताईस के फैक्टर में दो नहीं आता, तीन गुणा तीन गुणा तीन। उसके बाद है पैंतालीस, पैंतालीस के फैक्टर होते हैं तीन गुणा तीन गुणा पाँच। एच सी एफ में क्या आता है, जो तीनों नंबर्स का फैक्टर जो कॉमन हो, एक तो ये वाला कॉमन है, दूसरा ये वाला तीनों में कॉमन है, तो इसका एच सी एफ आएगा, H C F is equal to होगा तीन गुणा तीन यानी नौ, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, चलिए इसको सॉल्व करिए। छः बटे चार बराबर है तीन बटे एन। इसके बाद हम क्या करते हैं, इनको करते हैं हम क्रॉस मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, तो छः गुणा चार बराबर होगा, सॉरी चार नहीं था, ये क्या था, ये यहाँ पे एन था, ये कितना था यहाँ पे तीन बटे एन, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, तो छः गुणा एन बराबर होगा तीन गुणा चार। यहाँ से अगर एन मुझे निकालना है तो इस छः को मैं लेके जाऊँगा यहाँ पे, तो तीन गुणा चार अपॉन में जाएगा सिक्स, यहाँ पे मल्टीप्लाई में था, यहाँ जाएगा डिवाइड में, तीन से कटेगा दो बार, दो से चार कटेगा दो बार, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई दो, ऑप्शन नंबर एक। If the diagonal of a square is ten root two centimetre then its perimeter will be. एक आपके पास स्क्वायर है, ठीक है, और इसमें क्या गिवन है आपको, इसका जो ये डायमीटर है ये आपको गिवन है टेन रूट टू। तो स्क्वायर का डायमीटर क्या होता है, डायमीटर, सॉरी डायमीटर नहीं डायगोनल, ये क्या होता है डायगोनल, इसको डायगोनल बोलते हैं। Diagonal of square equal to होता है ए रूट टू, ठीक है, इसके बराबर होता है। और हमें कितना दे रखा है टेन रूट टू, तो ए रूट टू इक्वल होगा टेन रूट टू के। यहाँ से हमें ए अगर निकालना है तो ए बराबर होगा ten root two by root two, root two से रूट टू कट गया, ए की वैल्यू कितनी आ गई दस सेंटीमीटर। इसने पूछा है पेरीमीटर, तो स्क्वायर का जो perimeter of square, perimeter of square क्या होता है फोर इंटू ए यानी साइड, फोर इंटू साइड, तो फोर इंटू साइड कितनी आई है टेन, तो दस गुणा चार बराबर कितना होगा चालीस, ऑप्शन नंबर सी।
Find the roots of x in इस इक्वेशन के आपको क्या निकालने हैं, रूट्स निकालने हैं और एक्स की वैल्यू आपको निकालनी है। तो अभी मैंने आपको बताया था इसको हम कैसे लिखते हैं, A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो। यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे गिवन है आपको एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस दस, ये है सी, ये है आपका बी और इसके साथ ए कितना है एक। तो हम क्या करते हैं, ए ए और सी का मल्टीप्लाई करते हैं, दस गुणा एक मीन्स दस, दो से दो के दो इसके फैक्टर करेंगे तो दो पंजे दस, दो पाँच एकम पाँच। अब इनको इस तरीके से लिखेंगे कि गुणा करके कितना आना चाहिए दस और माइनस या प्लस करके कितना आना चाहिए, बीच का बी तीन आना चाहिए, ठीक है। तो तीन के स्थान पे अब क्या रखेंगे, पाँच ऋण दो, तो यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच ऋण दो, यहाँ पे है एक्स माइनस दस, यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस पाँच गुणा एक्स कितना होगा पाँच एक्स माइनस ऋण दो गुणा एक्स कितना होगा ऋण दो एक्स माइनस दस, यहाँ से कॉमन आएगा एक्स, यहाँ बचेगा एक्स, यहाँ बचा है पाँच, एक्स तो हमने कॉमन ले लिया, उसके बाद यहाँ से मैं कॉमन लूँगा दो, यहाँ बचेगा एक्स, यहाँ बचेगा प्लस पाँच, इन दोनों में से आप कॉमन लेंगे एक्स प्लस पाँच, यहाँ बचेगा आपका एक्स और यहाँ बचेगा माइनस दो, और ये बराबर होते हैं ज़ीरो के, ये शुरू से ज़ीरो के बराबर है यहाँ पे, ठीक है। एक बार इसको ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो x plus पाँच बराबर होगा ज़ीरो के, तो x बराबर कितना होगा माइनस पाँच। दूसरी बार इसको मैं ज़ीरो के बराबर रखूँगा, x minus दो बराबर ज़ीरो, तो x बराबर कितना होगा प्लस दो, तो एक माइनस पाँच और प्लस दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है what is the selling price if ten percent discount is given on M R P of ten rupees. दस रुपये के एम आर पी वाले, एम आर पी का कोई वस्तु है उस पर जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है। तो एस पी क्या होता है, एस पी इक्वल टू होता है M R P M P into hundred minus discount upon में आता है हंड्रेड। तो एम पी आपका कितना है दस रुपये गुणा डिस्काउंट कितने का है दस का, तो सौ माइनस दस अपॉन में हंड्रेड, यहाँ पे आएगा दस गुणा सौ में से दस गया नब्बे, नब्बे बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो यहाँ कट गया, एक जीरो से एक जीरो यहाँ कट गया, तो एस पी कितना आ गया नौ रुपये, और जिसने ये वस्तु खरीदी है उसके लिए क्या होगा, ये क्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है what is the LCM of the number इतना, इनका आपको एलसीएम निकालना है। एचसीएफ में क्या होता है, छोटे से छोटा जो नंबर होता है या तो वही एचसीएफ होता है और या फिर उससे छोटा नंबर एचसीएफ होता है। लेकिन एलसीएम में क्या होता है, या तो सबसे बड़ा वाला नंबर क्या होगा, एलसीएम होगा, या फिर उससे बड़े नंबर क्या होंगे, एलसीएम होंगे। चलिए देखते हैं। पंद्रह को क्या लिखेंगे, तीन गुणा पाँच, पिचहत्तर को हम लिखेंगे तीन पंजे पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पच्चीस को हम लिखेंगे पाँच गुणा पाँच और पाँच को हम लिखेंगे पाँच। सबसे पहले जो सब में कॉमन होगा, जैसे ये पाँच सब में कॉमन है तो पहले इसका हम क्या करेंगे, पेयर बना लेंगे। उसके बाद जो दो में भी कॉमन है उनका भी हम क्या करेंगे, पेयर बना लेंगे। तो एलसीएम में क्या करते हैं, उनको, उनका भी पेयर बनाते हैं जो दो या तीन में कॉमन हो। तो पाँच गुणा पाँच गुणा बचा है तीन, पाँच पंजे पच्चीस, तीन पिचहत्तर, इसका एलसीएम कितना होगा, सेवेंटी फाइव। अगला है, if the radius of a sphere is seven centimetre find its volume. एक स्फेयर है, स्फेयर की रेडियस कितनी है, सेवन सेंटीमीटर, और स्फेयर का वॉल्यूम कितना होता है, volume of sphere equal to होता है four by three pi r cube. चार बटे तीन, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर की वैल्यू है सात, सात गुणा सात गुणा सात, सात से सात कट गया। उसके बाद यहाँ पे बचा है सात सत्ता उनपचास और बाईस चौको अट्ठासी, यहाँ पे बचा है आपके पास अट्ठासी गुणा उनपचास अपॉन में है थ्री। इनको अगर गुणा करेंगे तो आठ नमा बहत्तर, आठ चौको बत्तीस और सात उनचालीस, दो एक, दो तीन बारह और एक तेरह और चार। तो यहाँ पे आपके पास आएगा चार हज़ार तीन सौ बारह बटे तीन। अगर मैं इसको तीन से डिवाइड करूँ चार हज़ार तीन सौ बारह को, तो ये आएगा तीन एकम तीन, यहाँ बचेगा एक तीन, तीन चौको बारह, तो एक चार, यानी एक चार इसमें भी है इसमें भी है, ठीक है। आगे भी इसको सॉल्व करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आएगा बारह एक, उतर के आएगा सात, तो चार, सॉरी कितना है, एक है, चार हज़ार तीन सौ बारह था, तो यहाँ पे उतर के आएगा एक, तीन तीन नौ, उसके बाद one four three, one four three किसमें है, ऑप्शन नंबर बी में, तो यही क्या होगा इसका आंसर होगा। आगे अगर इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे बचेगा दो, यहाँ बचेगा दो, तीन सत्ता इक्कीस, यहाँ बचेगा एक, फिर लगेगा पॉइंट, फिर तीन तीन तीन, ऐसा ऐसे चलता रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, ऐसे कुछ आपको दे रखा है, ठीक है, zero point zero nine upon में है zero point zero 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 four. सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनका पॉइंट यहाँ से हटाएंगे, तो जिस ज़्यादा डिजिट पॉइंट के बाद ज़्यादा डिजिट होती हैं उसको हम लेके चलते हैं। यहाँ पे कितने डिजिट हैं, एक दो तीन चार, तो इसको हम एक के आगे एक दो तीन चार जीरो लगा के मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे।
जैसे ही हम ऐसा करेंगे तो दो जीरो से इसके पॉइंट हट जाएंगे, यहाँ बच जाएगा नौ और नौ गुणा सौ बराबर कितना हो जाएगा नौ सौ, ऊपर हो जाएगा नौ सौ, नीचे हो जाएगा चार। नौ सौ किसका रूट, नौ सौ का रूट क्या होगा, नौ का रूट होता है तीन और दो जीरो का रूट क्या होगा एक जीरो। यहाँ बचेगा आपका चार का रूट होता है दो, दो से कटेगा ये पंद्रह बार, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। चलिए इसको सोल्व कीजिए। पहले ऑप्शन देखिए, सब में क्या है, सेम डिजिट है, ठीक है, 224, 224, 224, केवल किसका फ़र्क है, पॉइंट का। तो पॉइंट हम यहाँ से देखेंगे, अगर हम किसी नंबर को 100 से गुणा कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या होता है, पॉइंट वाले नंबर को इस दो जीरो की वजह से इसके यहाँ से दो दशमलव दो पॉइंट यहाँ से दो अंकों से पहले पॉइंट हट जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा 224। अब केवल दो ही अंकों से पहले पॉइंट रहेगा, एक और दो, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। चलिए शाइनिंग आउट।